असलाम लेकुम, मेरा नाम है सभीहा और अपने चैनल में हम आपका वेलकम करते हैं आज हम बनाने जा रहे हैं प्रोटीन सैलेट जो की हेल्दी होने के साथ साथ बहुत ज़्यादा टेस्टी भी होगा तो चलिए देखते हैं हमें किन किन चीजों की जरूरत होगी हमने लिया है आधा कप काबूली चने, आधा कप सफेद राजमा काबूली चने और राजमा हमने राद भर पानी में भिगो कर इसे प्रशर कुक कर लिया है आधा कप सूखी भुनी हुई मूंफली के दाने अभी आप इसे साइड में रग दें अब हम उन सबजीओं को कट करेंगे जिसे हमें स्टीम करना है एक शिमला मिर्च जिसे हमने bite size pieces में कट कर लिया है यह हरी शिमला मिर्च हैं, इसके साथ-साथ हम पीली और लाल का भी इस्तिमाल करेंगे आधी पीली शिमला मिर्च और आधी लाल शिमला मिर्च और ब्रॉकली को भी हम स्टीम कुक कर लेंगे सबजी आप अपने मन मुताबिक ले सकते हैं अगर आपको इसमें बेबी कौन भी शामिल करना है तो वो भी शामिल कर दीजिए फ्लोरेट्स को हमने इस तरीके से कट कर लिया है और जो इसकी सॉफ्ट स्टेम होती है उसे भी हम कट कर लेंगे इन सबी सबजीयों को अब हम स्टीम कुक करेंगे यह हमारे पास स्टीमर है इसमें हमने नीचे पानी आड़ कर दिया है उपर हम वेज़ेटेबल्स डाल कर इसे कवर कर देंगे इसे हमें सिर्फ तीन से चार मिनिट तक स्टीम कुक करना है ज्यादा नहीं कुक करना तीन चार मिनिट हो चुके हैं चलिए अब इसे चेक करते हैं बस अब आप इसे उतार लीजिए और इसे ठंडा होने दें चलिए अब हम उन सबजियों को कट करते हैं जिसे हम कच्चा ही शामल करेंगे हमने लिया है एक खीरा जिसे हम bite sized pieces में कट करेंगे एक tomatoes जिसके seeds we had हमने निकाल लिये हैं अगर आप चाहें तो avocado भी शामल कर सकते हैं आप एक छोटी सी प्याज ताजी-ताजी धनिया की पत्या दो-से-तीन लहसुन की कलिया बिलकुल बारीक कुटी हुई एक हरी मिर्च बिलकुल बारीक कटी हुई एक निम्बू कररस सौ ग्राम पनीर को हमने छोटे-चोटे पेसेज में कट कर लिया है अब इसे हम गरम पानी में भिगा कर रख देंगे चार से पांच मिनट के लिए पांच मिनट बाद हम पानी को डिसकार्ट कर देंगे चलिए अब हम अपना ड्रेसिंग तयार करते हैं सबसे पहले हमने ले लिया है दो खाने का चम्मच जैतून का तेल आप इसमें रिफाइन ओल शामिल मत करिएगा इसमें कोई भी सेलेड वाला तेल इस्तिमाल करिएगा अब हम शामिल करेंगे हरी मिर्चे बारी कुटी हुई लहसुन जीरा पाउडर अगर आप इसे चटपटा करना चाहते हैं तो आप इसमें चाट मसाला पाउडर भी शामिल कर सकते हैं एक चौथाई चम्मच कुटी हुई काली मिर्च एक चौथाई चम्मच नमक जाइके के मताबिक एक निम्बू का रस चलिए अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं ताकि इन तमाम चीजों का फ्लेवर अच्छे से इंफ्यूज हो जाए तेल में ड्रेसिंग हमारी तयार है अब हम सारी चीजों को असेंबल करेंगे उबले हुए काबुली चने उबले हुए राजमा भुने हुए मुफली के दाने अब हम शामिल करेंगे सारी कच्छी सब्जियों को और ये शामिल कर दिया हमने ताजी धनिया की पत्तियां और लेट्टस लीव्ज अब हम शामिल करेंगे पकी हुई सब्जियों को जिसे हमने स्टीम कुक कर लिया था और आखिर में हम शामिल कर देंगे पनीर को भी अब हम इन सब को अच्छे से मिक्स कर लेंगे दोस्तों अगर आप डाइटिंग पर हैं तो इस सालेट को आप जरूर कंजियूम करिए रात में रेगुलर मील की जगा पर आप ये सालेट शामिल कर सकते हैं और अगर आप डाइटिंग पर नहीं भी हैं तब भी आप इसे ऐसे ही इंजॉय कर सकते हैं बिना किसी वज़ा के दोस्तों इस रेसिपी को आप जरूर ट्राइ करें आपको बहुत पसंद आएगी और हाँ अपना एक्सपिरिंस हमारे साथ जरूर शेयर करिएगा अगर आपको मेरी रेसिपीज अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक करें और ऐसी ही मज़दार रेसिपीज के लिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें मेरी वीडियो देखने का आप सब का बहुत बहुत शुक्रिया झाल को सबस्क्राइब करें